स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल पर अगर आप इगनू के स्टूटेंट है तो आपके दिमाग में इगनू से रेलेटेड कोई न कोई डाउट, कोशन, कन्फ्यूजन जरूर होगा जिसका अंसर आपको नहीं पता होगा तो इस वीडियो में मैं आपको इगनू के एक ऐसे तो चलिए सुरू करती है सबसे पहले आप आप आईगराम.इगनू.ac.in के वेबसाइट पर आ जाएंगे इस वेबसाइट के लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्सिन बॉक्स में मिल जाएगा वहां से आप इस वेबसाइट पर आ सकती है ओलाइन कंप्लेट करने के लि या फिर आपका इगनु से रेलेटिट क्या क्वैरे है तो यहाँ पर आपको जो सब भी ऑप्सन दिए जाते है एकजाम्पल के लिए जिसके आपका जो है Assignment से रेलेटेट कोई समस्ता है तो इस पर आप कलिक करेंगे उसके इसके बाद यहां पर आपको subject way साथिर रिर योड में को है ये या फिर अलाइन को प्रॉब्लेटे के लिए अप सब्सक्राइबन का दिया जाते हैं या फिर चेंज अफ्रोग्राम आप चेंज करना चाहते हैं या फिर कोई एनियादर है यहां पर मालेज की इस category में जो आपके problem का यहां पर category नहीं दिया यहां आठ अधर select करेंगे एक जा के लिए मैं यहां पर आपको reader select करके दिर्फा दिखा दिता हूँ कि यहां से आप जो सभी details देना होगा, सबसे पहले यहां पर आपको अपना regional center बताना हो, तो आपका जो भी regional center है, यहां पर आपको सभी regional center का नाम मिल जाएगा, तो आपका जो भी है, यहां से select करेंगे, हमारा Delhi 3 है, तो यहां हम Delhi 3 select करते हैं, यहां पर आप अपना enrollment number डालेंगे, यहां पर आप आपके आईडी कारड पर लिखा गया है, यहाँ से आप अपना program select करेंगे, आप इगनु से क्या program कर रहे है, और यहाँ पर आपफना email ID डालेंगे, जो working condition में हो, और यहाँ पर mobile नमर डालेंगे जो working condition में हो, और आपका क्या problem है, यहाँ पर आप अपने problem को पूरा अच्छे से describe कर देंगे पूरे अच्छे से detail में लिख देंगे यहाँ पर आपको query को option दिया गया है यहाँ पर आप अपने problem को पूरा detail में लिख देंगे और साथी में अगर आप कोई screenshot अपलोड करना चाहते या फिर कोई PDF फाइल वगर अटेच करना चाहते है तो यहाँ से आप यह चीजे भी कर सकते हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर यह सभी details को डाल देते हैं तो यहाँ पर देखे हमने अपना सभी details जो फिल कर दिया है उसके बाद आपका जो भी problem है यहाँ पर आप अपने problem को describe करेंगे तो हमारा जो भी problem है हम यहाँ पर अपनी problem को पूरा detail में लिख देते हैं जिसके मैंने यहाँ पर लिख दिया है तो हम यहाँ पर screenshot भी attach करना चाहते हैं तो screenshot को या फिर PDF file को attach करने के लिए यहाँ चूज फाइल पर आप क्लिक करेंगे और आपका screenshot या फिर PDF जहां पर भी रखा गया है उसको आप पिक करेंगे जिसके हमारा यह रहा हम इसको पिक कर लेते हैं तो देखें यहाँ पर यह आ गया है उसके बाद आप क्या करेंगे यहाँ पर क्लिक कर देंगे यहाँ से ओके करेंगे तो यहाँ पर देखें इस परकार से लिखा हुआ जाएगा ग्रिवांस सम्मिटेड सक्सेस्पुली यहाँ आप ओके पर क्लिक कर देंगे उसके बाद यहाँ पर रुसत्त करके इंट्रफेस आजाएगा और यहाँ परlower आप जो भी Top slight और यहाँ पर एक GST नमबर दिया जाता है यहाँ पर यहाँ से आप इसको ड़न करके रख लिएगए जोभी नमर आपको दिया जएगा उसको note down करके रख लेंगे यह आपको काम आएगा काम किस प्रकास आएगा चलिए मैं आपको बता देता हूं आप जो दुबारा से इसी वाली website पर आजाएंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा ट्रैक ग्रिवांस response status इस पर आप क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको दिख जाएगा इंटर जी एस टोकन नंबर यहाँ पर देखिए आपको जो टोकन नंबर मिला है वो आप यहाँ पर डालेंगे यहाँ से आप इसका status भी चेक कर सकते हैं नंबर डालने के बाद यहाँ get status पर आप click करेंगे तो यहाँ पर देखिए इस तरीके से लिखा हुआ आ जाएगा और आपका जो भी query है यहाँ पर आपका query आ जाएगा और यहाँ पर आप जिस दिन में submit करेंगे उस दिन का डेट आ जाएगा और इस्टेटस यहाँ पर जो भी रहेगा वह इस तरीके से बता देगा तो यहां से आप जो इसका इसका इस्टेटस भी लिए online complaint कर सकते हैं या फिर query के लिए आप यहाँ पर online form भर सकते हैं उमीद है कि यह वीडियो आपके लिए काफी ज़्यादा helpful रहा होगा इस वीडियो में इतना ही इस वीडियो को like किजगा अपने दोस्तों साथ जरू share किजगा मिलते हैं अगले वीडियो में